अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि इन शब्दों का क्या मतलब है। हिंदी में पुरुषवाची और स्त्रीवाची संज्ञा शब्दों का लिंग भेद यथार्थ भी है और कल्पित भी। शब्द चाहे प्राणी से संबंधित हो, चाहे अग्रणी से, उसका किसी एक लिंग से जुड़ा होना अनिवार्य है। भले ही शब्द विशेष के बारे में मतभेद हो कि वो पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग, जैसे कीचड़, सामर्थ्य, चर्चा, ट्रक आदि। यहाँ केवल प्राणियों से संबंधित शब्दों के लिंग पर होती आ रही मनमानी की कुछ बात की जाएगी। पशु शब्द पुल्लिंग क्यों है और चिड़िया स्त्रीलिंग क्यों? क्या पशुओं में मादाएँ नहीं होती और चिड़ियों में नर नहीं होते? पशुओं में भेड़िया का स्त्रीलिंग क्यों नहीं है और लोमड़ी का पुल्लिंग क्यों नहीं है? इसी प्रकार पक्षियों में भी कौवा का स्त्रीलिंग क्यों नहीं है और चील का पुल्लिंग क्यों नहीं है? यही हाल कीड़े मकोड़ों का है। खटमल का स्त्रीलिंग खटमलनी नहीं मिलता है और तितली का पुल्लिंग तितला नहीं मिलता है। जिनके वास्तविक जगत में मौजूद होने पर शंका करने वाले व्यक्ति के मस्तिष्क में ज़रूर कोई गड़बड़ी होगी। एक श्रीमती जी का कथन है कि खटमल इसलिए पुल्लिंग है क्योंकि वो खून पीता है। मादा खटमल शायद केवल पानी पीती है। इसी प्रकार एक श्रीमान जी का कहना है कि तितली इसलिए स्त्रीलिंग है कि वो सुंदर होती है। इसका मतलब कि हर नर तितली को असुंदर होना चाहिए। प्रत्येक हिंदी भाषी को पता है कि चींटा पुल्लिंग है और चींटी स्त्रीलिंग। पर क्या ये चींटों की मादाओं और चींटियों के नरों के साथ ज्यादती नहीं है? इस बात में कोई तुक नहीं है कि हर कछुआ या कछुए का बच्चा पुल्लिंग ही होगा और हर मछली स्त्रीलिंग होगी। यदि वो पहाड़ जैसी बड़ी और मर्द हो तब भी। मज़े की बात है कि मछली के बच्चे भी केवल पुल्लिंग होते हैं, वो बच्चियाँ पैदा नहीं करते। इस प्रकार हिंदी के संज्ञा शब्दों की लिंग व्यवस्था में तार्किकता का काफ़ी अभाव है। निर्जीव पदार्थों के बारे में और भी ज़्यादा, जिनके यहाँ केवल एक दो उदाहरण प्रस्तुत हैं। पानी पुल्लिंग क्यों है और रोटी स्त्रीलिंग क्यों है? मोती और लहंगा पुल्लिंग क्यों है और धोती और माला स्त्रीलिंग क्यों है? निष्कर्ष ये है कि हिंदी में बहुत से शब्दों का लिंग जानने के लिए चुपचाप किसी अच्छे शब्दकोश की शरण में जाना ठीक है। उसके बाद बिना तर्क वितर्क किए उसे रट डालना ही सही रास्ता है। आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।